Hello friends, welcome to current updates. दोस्तों यहाँ पे पीवी कोर्ट से एक बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है कि जो आप लोगों का एग्जाम कैलेंडर है, ठीक है, उस पर कुछ अपडेट हुआ और वो कैलेंडर हटाया गया है। तो उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो बना रहा हूँ। तो बहुत सारे लोगों को ये चीज़ के बारे में पता चल गया होगा, लेकिन देखिए दोस्तों कब तक आएगा नया कैलेंडर, और कुछ लोग पैनिक की सिचुएशन में आ चुके हैं कि एग्जाम अब नहीं होंगे क्या, मतलब अब जो दैनिक भास्कर की न्यूज़ थी वो पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट सही हो गई क्या, एग्जाम कुछ नहीं होंगे, उसके रिगार्डिंग सारी बातें करने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा देख लेना तो चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो जाएगी, और जो भी माइंड में जो भी आप लोग को पैनिक सिचुएशन बन रही होगी वो कुछ चीज़ें कहीं ना कहीं तक सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और अब वीडियो में हमेशा की तरह प्यार दिखाते हुए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले तो मैं उनको यहाँ पे जो भी चैनल पर नए हैं तो बोलूँगा सब्सक्राइब बटन जरूर दबा दीजिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको पीवी की वेबसाइट पर ले चलता हूँ, दिखाता हूँ कि एग्जाम कैलेंडर कहाँ से हटाया गया है, फिर उस पर मैं कुछ चीज़ें आपको अपडेट दूंगा। देखो यहाँ पे एग्जाम कैलेंडर पर जाने के बाद आप यहाँ पे एग्जाम शेड्यूल दिया हुआ है, ठीक है। एग्जाम शेड्यूल में जैसे ही आप जाएंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे परीक्षा कैलेंडर हटाया गया है और यहाँ पे कुछ लिखा गया है कि परीक्षा कैलेंडर शीघ्र जारी किया जाएगा, ठीक है। तो एग्जाम कैलेंडर तो यहाँ पे हटा दिया गया। अब देखिए दो चीज़ें चल रही हैं। एक तो आ, आप मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है वो लगातार रैलियों में ये कह रहे हैं कि एग्जाम आ, आपके पुलिस भर्ती और शिक्षक भर्ती के रिगार्डिंग बात करें कि एग्जाम आपके कंडक्ट होंगे, भर्ती दी जाएगी, रोजगार दिया जाएगा। और दूसरी दैनिक भास्कर में जो न्यूज़ आई थी आ, वो पीवी के ओर से न्यूज़ थी, उस पर यह था कि आ, जो आपके एग्जाम्स है वो दिसंबर तक नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो देखिए पॉसिबिलिटीज़ यही है कि आप लोग को दैनिक भास्कर को नहीं चाहना चाहिए, आ, आपके जो मुख्यमंत्री जी ने जो कहा है। और देखिए दोस्तों जो मेरे पास भी अपडेट है, देखिए अभी मैं आप लोग को कुछ चीज़ें बताता हूँ, जैसे आ, मैं मेरे मेरे पास जो अपडेट है उसके रिगार्डिंग मैं बता रहा हूँ आपको। नेक्स्ट जो पंद्रह से बीस दिन में आप लोग को यहाँ पे कैलेंडर अगर नहीं मिलता है, ठीक है, तो जो टेंटेटिव एग्जाम डेट्स हैं, किसकी टेंटेटिव एग्जाम डेट्स हैं, जो आपके इंट्रेंस एग्जाम होने वाले थे, जैसे पी ए टी ये सब के जो इंट्रेंस एग्जाम होने वाले थे, ठीक है, तो उसके आप लोग को यहाँ पे एग्जाम शेड्यूल आ जाएगा। मिनिमम आप लोग को पंद्रह से बीस दिन में उसके एग्जाम शेड्यूल तो यहाँ पे दे दिए जाएंगे। अब देखिए वहाँ पे या तो कुछ आ, जो जो पुलिस भर्ती या तो उनको डेट को भी हटाया जा सकता है अगर अपडेट नहीं होता है, या तो उनके टेंटेटिव एग्जाम डेट को पूरा कैलेंडर सेम टू सेम जारी करके टेंटेटिव एग्जाम डेट को सब में बढ़ा हटा दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैक्स टू मैक्स आपको पंद्रह दिन का समय मिलेगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे सवाल खड़ा होता है कि एग्जाम कंडक्ट किसको कराना है, ठीक है। देखो पीवी एग्जाम कंडक्ट कराएगा, उसके ऊपर एलिगेशंस लगे हुए हैं कि आ, जो फ्रॉड हुआ था दो तीन एग्जाम्स में, तो उसके लिए जांच चल रही है एजेंसी पे, तो एग्जाम कंडक्ट नहीं करा सकता। देखिए लेकिन दोस्तों एग्जाम जो कंडक्ट, इसका जो वेंडर है, ठीक है, जो एग्जाम कंडक्ट कराता है वो टीसीएस के हाथों में देता है, पूरा काम टीसीएस देता है। और देखिए ऑनलाइन एग्जाम्स के रिगार्डिंग अगर मैं बात करूं तो जो भी ऑनलाइन एग्जाम्स आप लोगों के होते हैं तो टीसीएस भी अभी सीएचएसएल के एग्जाम करा रहा है, ठीक है, मतलब करा चुका है। तो अभी कोविड की सिचुएशन भी ऐसी नहीं है, इतनी पैनिक सिचुएशन नहीं है कि आप लोग के ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट नहीं हो सकते। पीबी बोर्ड पूरी तरीके से तैयार था दोस्तों, आप लोगों के एग्जाम कार्ड, एडमिट कार्ड आने वाले थे, वो सारी चीज़ें होने ही वाली थी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आप पीबी बोर्ड की तरफ से तो कोई दिक्कत नहीं थी, बट गवर्नमेंट के हाथ में ना, पूरा एग्जाम कराना है कि नहीं कराना है, गवर्नमेंट की तरफ से दिक्कत है, ठीक है। पीबी बोर्ड की तरफ से यहाँ पे दिक्कत नहीं थी। अब गवर्नमेंट के हाथ में अगर देखिए, गवर्नमेंट अगर प्रेशराइज बनाता है कि एग्जाम हमें कंडक्ट कराना, जैसे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लगातार बोल रहे हैं कि एग्जाम कंडक्ट कराना। और दूसरी चीज़ दोस्तों, हमें भी इन्हें प्रेशराइज करना पड़ेगा। मतलब हम लोग आ, सच में इतने आंदोलन किए, सब कुछ होता है, लेकिन कुछ भी रिजल्ट नहीं निकल के आ रहा है, ठीक है। कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ये चाह रही है कि अगर हम एक बार इनके प्रेशराइज होकर इनके लिए काम कर देंगे, यानी कि आंदोलन के बाद ये कुछ भी भर्तियाँ कर देंगे, निकाल देंगे, ये चीज़ें हो जाएंगी, तो उनको ऐसा लगता है कि आ, ये लोग हमेशा करने लग जाएंगे, कुछ ना कुछ इनके दिमाग में वही चल रहा है। क्योंकि देखिए दोस्तों, तीन से चार साल से भर्तियां नहीं आई, ये सभी को पता है, सब पूरे स्टूडेंट परेशान है। और दोस्तों सबसे कड़वी सच्चाई जो है मैं आपको बता रहा हूँ आज, चार हज़ार जो पुलिस की भर्तियां दोस्तों, जब इसका रिजल्ट आएंगे ना, तो आप लोग कहेंगे कि मैं बता रहा हूँ, ये जो जितने आंदोलन करने जा रहे हैं स्टूडेंट खड़े होते हैं, ठीक है, उसमें से बहुत कम लोग का सिलेक्शन होगा दोस्तों। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि छुपे हुए हैं, जो पढ़ाई कर रहे हैं, या तो घोटाला कुछ होगा या कुछ भी होगा, नहीं भी होता है, ठीक है। जो कट ऑफ है दोस्तों, चार हज़ार भर्तियां बहुत कम है, आप लोग यकीन मानिए बहुत ज़्यादा कम है। मतलब आप लोगों का जो कट ऑफ जाने वाला है ना, आप लोग बिल्कुल सोच नहीं सकते हैं। हम तो इतने सालों से एनालिसिस कर रहा हूं मैं पीबी का, तो मुझे पूरी तरीके से पता है। आप लोगों को जो कट ऑफ है ना फोर के भर्तियों में, आप लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि कितना ज़्यादा जाएगा, बहुत ज़्यादा जाने वाला है। MP Police का कट ऑफ जो इसका फाइनल सिलेक्शन होने वाला वो बहुत ज़्यादा चला जाएगा, ठीक है। और बहुत सारे स्टूडेंट बिल्कुल निराश हो जाएंगे जो अच्छा खासा स्कोर कर कर रहे होंगे, फिर भी उनका सिलेक्शन नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं हमें इसकी भर्तियां बढ़वानी है। ये फोर के से काम नहीं चलने वाला, तीन से चार साल बाद भर्तियां आ रही ना तो आप कोई फूड इंस्पेक्टर की भर्तियां दे रहे हो, ना तो आप MP SI की दे रहे हो, ना तो पुलिस कांस्टेबल की दे रहे हो। पूरी भर्तियां एमपी की अटकी हुई, सभी को पता, कोविड के बाद जो बेरोजगार हुए हैं वो भी गवर्नमेंट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रेशर आने वाला है स्टूडेंट्स के ऊपर। और दोस्तों यहाँ पे कैलेंडर हटा देना तो एक बिल्कुल प्रेशर वाली बात है, लेकिन मैं आप लोग को यकीन दिलाता हूँ, टेंशन मत लीजिए, आप लोगों के एग्जाम जो है वो कुछ ना कुछ अपडेट आएगी और आप लोग के एग्जाम पहले ही होंगे और हम लोग पूरा अपनी एडी चोटी का जोर लगा देंगे जो भी हमसे पॉसिबल होगा, ठीक है, अपने तरफ से हम करते हैं, ठीक है। आप लोग के एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें बात करते हैं, और भी टीचर से मैं बात करता हूँ, ठीक है। ग्रुप तो है हमारा, देखते हैं क्या हो सकता है, या तो ट्विटर अभियान या बाकी चीज़ें होंगी। और यहाँ तक आने के लिए आपका धन्यवाद अगर यहाँ तक आप मुझे सुन रहे हैं। आगे मैं थोड़ा सा आपको Unacademy के बारे में जानकारी देना चाहूँगा, तो वो जानकारी भी आप लोग देख लीजिए, ठीक है। देखिए लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म है, लर्निंग प्लेटफॉर्म है। और देखिए यहाँ पे कुछ अनाउंसमेंट्स है, जैसे कि आप ट्वेंटी फोर मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ट्वेल्व फोर मंथ्स का एक्स्ट्रा आपको सब्सक्रिप्शन फ्री में मिलेगा। ट्वेल्व मंथ्स का लेते हैं तो थ्री मंथ्स का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा। तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको कूपन कोड यूज करना है SA30, ठीक है। तो ये कूपन कोड यूज करने के बाद सब्सक्रिप्शन लेना। और देखिए दोस्तों यहाँ पे सितंबर मंथ फ्री क्लासेस भी देख सकते हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन भी देख सकते हैं। और यहाँ पे आप फ्री में बहुत सारे टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए पाँच twelve, nineteen, thirty six September, यहाँ पे लगातार टेस्ट सीरीज आती रहती है एमपीपीएससी के लिए, मॉक टेस्ट सीरीज और पुरानी टेस्ट सीरीज भी आप लोग लगा सकते हैं। नए नए कोर्स लगातार यहाँ पे लॉन्च होते रहते हैं प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए और बहुत सारी चीज़ें। देखिए यहाँ पे अगर मैं बैचेस की बात करूँ तो सितंबर मंथ में ये सारे बैचेस हैं जो स्टार्ट हो रहे हैं। देखिए पंद्रह सितंबर से एट मंथ का फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो, तो इन बैचेस को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, पढ़ने का अभी समय है। तो बिल्कुल हमारा कूपन कोड यूज करके SA30 coupon code use कीजिए और एमपीपीएससी का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। उसके बाद आप MP SI या MPPSC, MP police constable जिसकी तैयारी करना चाहते हैं करिए, आपको सभी क्लासेज यहाँ पर प्लस एजुकेटर द्वारा, बेस्ट एजुकेटर द्वारा मिल जाएंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।